हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मानसी और मेरे चैनल manshi rasoi queen में आप सबका मैं स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए नवरात्रि स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ। तो होली तो मैं मना नहीं पाई, तो मैंने सोचा नवरात्रि स्पेशल में पहले से ही मैं तैयारी कर लेती हूँ। मुझे थोड़ा सा आराम मिला है तो मैंने सोचा चलो उठकर खड़ी हो जाती हूँ और एक रेसिपी की तैयारी करती हूँ। तो आज के जो ये रेसिपी है ना, ये सूजी की हलवा की रेसिपी है। बिल्कुल हम हलवाई स्टाइल में बनाएंगे इसको, बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनेगी। तो रेसिपी के एंड तक मेरे साथ में बने रहिए। चलिए बनाते हैं हलवे की रेसिपी। ये पैन को मैंने गैस में पहले से ही चढ़ा दिया है और यहाँ पर मैंने छोटे कटोरी से आधा कटोरी देसी घी लिया है। ये घी का कलर थोड़ा सा ब्लैक कलर सा लग रहा है ना, ये देसी घी है। और ये जो घी है ना थोड़ा सा पका हुआ कम है, इसलिए ये ब्लैक कलर का लग रहा है। और यहाँ पर मैंने तीन चम्मच घी डाल दिया है पैन में और घी को अच्छे से गर्म होने देते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी सूजी। तो ये बारीक दाने वाली सूजी है। अगर आपके पास बारीक दाने वाली सूजी ना हो और मोटे दाने वाली सूजी हो तो मोटे दाने वाली सूजी को आप मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर थोड़ा सा बारीक कर लें। तो ये सूजी बहुत बढ़िया सूजी मैं लेकर आई थी। तो यहाँ पर एक कटोरी मैंने सूजी लिया है। अभी हम क्या करेंगे, पैन के ओर चलते हैं। तो ये देखिए हमारा जो घी है ना बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। घी को हमें बहुत अच्छे से गर्म करना है, एकदम घी के ऊपर बबल्स आने लगे। तो ये देखिए घी में जैसे ही हमने ये सूजी डाला है ना, इसके ऊपर से बबल्स आने लगे हैं। तो ये पहचान है कि घी हमारी बहुत अच्छे से गर्म हो गई है। और जैसे गर्म घी में आप सूजी डालेंगे ना तो इसमें बबल्स आने लगेगी और सूजी अच्छे से फूलने लगेगी। तो सूजी को हमें कम से कम तीन से चार मिनट तक ऐसे ही चलाते रहना है और धीमी आंच में हम गैस को रखेंगे, एकदम हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे और धीमी आंच में इसको तीन से चार मिनट तक हम भूनते रहेंगे। तो होली तो आप सब ने मनाई होगी, बहुत एंजॉय किया होगा होली में। मैं होली मना नहीं पाई तो मैंने सोचा नवरात्रि स्पेशल के लिए मैं आज से ही कुछ मीठा बनाकर नवरात्रि स्पेशल की तैयारी करती हूँ। तो ये देखिए बात करते करते ये सूजी जो है हमारी अच्छे से फूलने लगी है। तो वैसे ही हमें थोड़ा सा चलाते रहना है इसको। और यहाँ पर मैंने लिया है गरम दूध। तो यह आधा कप गरम दूध है, दूध गरम ही लेना है। और एक चम्मच आटा और एक चम्मच बेसन लिया है।
बेसन और आटा सूजी में डालने के बाद ना बिल्कुल हलवाई स्टाइल बन जाएगा ये। आप आगे देखते रहिए, मैं बताऊंगी। तो ये जो गर्म दूध है ना, इसमें अभी हम एक ट्रिक लगाएंगे। यहाँ पर हम डाल देंगे एक चम्मच घी और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही हम घी डालेंगे ना, इसका कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। आप दूध दूध की जगह पर गर्म पानी भी ले सकते हैं। गर्म पानी में एक चम्मच घी डाल दें। तो अभी हम क्या करेंगे, ये सूजी में हम आटा और बेसन जो हमने लिया है वो डाल देंगे और इसको धीमी आंच में ऐसे चलाते रहेंगे। और बेसन और आटा जो है वो भी सूजी के साथ में अच्छे से मिक्स हो जाएगा और भून जाएगा। और जैसे जैसे ये भुनता जाएगा ना, बेसन में से हल्की सी खुशबू आएगी, क्योंकि बेसन हमने इसमें एक चम्मच डाला है, फिर भी इसमें से हल्की सी खुशबू आने लगेगी। और जैसे जैसे आप इसको चलाते जाएंगे इसका कलर भी चेंज होता जाएगा। तो ये देखिए, काफ़ी देर से मैंने इसको धीमी आंच में भूना है।
और एक बात मैं कहना चाहूँगी, आज मेरी आवाज़ आपको थोड़ी सी बदली बदली सी लगेगी क्योंकि मेरी तबीयत अभी तक अच्छे से ठीक नहीं हुई है, तो इसलिए आवाज़ थोड़ी सी बदली सी लगेगी। तो ये सूजी जो है हमने भून लिया है और अभी हम इसमें और एक चम्मच घी डाल देंगे। तो घी हम थोड़ा-थोड़ा करके सारे घी ले रहे हैं, एक साथ में सारा घी नहीं ले रहे हैं। पहले हमने तीन चम्मच लिया और अभी हमने एक चम्मच लिया। तो ये हमने चार चम्मच घी डाला है इसमें। और ये देखिए, ये सूजी बहुत अच्छे से फूल गई है, बहुत बढ़िया से इसमें से खुशबू आने लगी है। ये देखिए, और इसको कंटिन्यू मैं चलाते ही रह रही हूँ। अभी हम क्या करेंगे, हमारे जो घी वाले दूध है ना, जिसमें हमने दूध में घी मिक्स किया था, वो दूध हम थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और इसको मिक्स करेंगे। जैसे ही आप इसमें दूध डालेंगे, सूजी जो है पूरी तरह से दूध को सोख लेगा। तो दूध डालने के टाइम में आप ध्यान रखें, क्योंकि ये जैसे ही हम दूध डालते हैं ना, ये छिटकने लगता है। तो थोड़ा सा दूर रह कर ही आप इसमें दूध डालें। ये देखिए, दूध डालते ही सूजी ने सारा दूध सोख लिया है। अभी हम बाकी का पूरा दूध डाल देंगे इसमें और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और अभी हम इसमें डाल देंगे अपना ड्राई फ्रूट। तो ड्राई फ्रूट मैं यहाँ पर भून के नहीं ले रही हूँ, अलग से इसमें घी में एकदम से लेते हैं ना, वैसे करके मैं नहीं ले रही हूँ। इसको मैं एक साथ में भून लूँगी सूजी के साथ में। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट को घी में अलग से भून के ले सकते हैं।
इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ये सूजी के साथ में ड्राई फ्रूट जो है अच्छे से भून जाएगा। इसमें बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहेगा और इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे। और अभी हम इसमें डाल देंगे शक्कर। तो शक्कर मैंने यहाँ पर आधा कप लिया है, आप चाहे तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर शक्कर कम ले रही हूँ और शक्कर को हम मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करके दोबारा से चार से पाँच मिनट तक हम इसको चलाएंगे और चलाकर धीमी आंच में छोड़ देंगे। तो ये देखिए मैंने इसको चार पाँच मिनट तक चलाया और धीमी आंच में छोड़ दिया। तो ये जो शक्कर का पानी है बिल्कुल निकलने लगा है और पानी जो है हल्का हल्का सा सूखने लगा है। अभी हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे या फिर इलायची कूट के डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर इलायची कूट के लिया है, आप चाहे तो इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। इलायची कूट के डालने से इसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छा बढ़िया आता है। अब इसको और दो तीन मिनट तक रखेंगे और हम इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसको निकालने से पहले एक चम्मच घी और डाल दूँगी, जिससे कि इसके ऊपर जो है ना शाइनिंग आएगी। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना हमें हमारी जो सूजी की हलवा है। बहुत बढ़िया थे बढ़िया से आप आसान तरीके से इस हलवे को बना सकते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें। तो आज की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और रेसिपी अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये देखिए हमारी प्रसादी, हमारे सूजी के हलवा बनकर तैयार हो गया है। तो अच्छी लग रही है ना? तो इस रेसिपी को आप भी ट्राई कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए।